क्यों हमारी भोजपुरी हीरोइनें हमेशा लट्टू होती हैं शादीशुदा एक्टरों पर ही? जी हाँ, भोजपुरी में एक बहुत ही लंबी लिस्ट है जब हमारी भोजपुरी हीरोइनें लट्टू हो जाती हैं प्यार में भोजपुरी एक्टरों के, ये जानते हुए कि वो शादीशुदा हैं, फिर भी वो उनके प्यार में पड़ जाती हैं और उन्हें अपना दिल दे बैठती हैं और बदले में उन्हें मिलता है जमाने की रुसवाई। तो, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आपको बताते हैं कि हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री में खेसारी लाल यादव और काजल राघवानी की ऐसी जोड़ी है जिसे जो भी देखता था हमेशा हस्बैंड वाइफ समझता था। लेकिन खेसारी ने जब ये रिवील किया कि वो दो बच्चों के पिता हैं और ऑलरेडी शादीशुदा है तो कईयों के दिल टूट गए, लेकिन सबसे ज़्यादा दिल इसमें काजल राघवानी का टूटा। हाँ, ये बात और है, काजल राघवानी से पहले खेसारी अक्षरा सिंह को दिल दे चुके थे, लेकिन बाद में जब अक्षरा और खेसारी के रिश्ते में यही बात आई कि क्या ये रिश्ता आगे चल सकता है, तो पत्नी चंदा यादव की वजह से खेसारी लाल यादव बैकफुट पर आ गए। ठीक वही कारण यहाँ भी हुआ। काजल राघवानी ने कई खुलासे किए एक इंटरव्यू में और कहा कि क्या अपने बीवी बच्चों को छोड़कर वो मेरे साथ जीवन बिता सकते हैं। तब खेसारी लाल यादव फिर से बैकफुट पर चले गए। लेकिन ये बात और है कि इन दोनों के बीच कई कहा सुनी हुई और अब आलम ये है कि खेसारी और काजल एक दूसरे के साथ काम नहीं करते, लेकिन कहा जाता है कि काजल राघवानी का इससे बहुत बुरी तरह से दिल टूटा। अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि भोजपुरी में सबसे हॉट कपल के रूप में अगर कोई जाना जाता था तो वो अक्षरा सिंह और पवन सिंह हैं। इन दोनों की जोड़ी को लोग मेड फॉर ईच अदर कहते थे और कई स्टेज शो में तो पवन सिंह ने अक्षरा सिंह को अपनी वाइफ और लोगों की भौजी कहकर भी इंट्रोड्यूस करवाया था और ये कहा था कि जल्द ही ये आपकी भौजी बनने वाली हैं। लेकिन मामला तब गड़बड़ा गया जब पवन सिंह की मां ने उनके लिए ज्योति सिंह को पसंद किया और फिर इन दोनों की जैसे प्यार को किसी की नज़र लग गई। पवन सिंह ने ज्योति सिंह से शादी कर ली और उसके बाद ये दोनों तकरीबन एक से दो महीने के रिलेशनशिप में रहे। फिर अचानक से अक्षरा सिंह ने कई खुलासे पवन सिंह के खिलाफ किए और फिर इन दोनों की जोड़ी सदा सदा के लिए टूट गई। अब बढ़ते हैं आगे उस कपल की तरफ जो भोजपुरी में ही नहीं आगे भी बाहर भी लोगों के चहीते हैं, वो कोई और नहीं आम्रपाली दुबे और निरहुआ है। निरहुआ का अफेयर आम्रपाली से पहले।